आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे बीएससी नर्सिंग एडमिशन 2021 के संदर्भ में, क्योंकि इसमें एक पोर्शन नया जोड़ दिया गया है नर्सिंग एप्टीट्यूड का, यानी 20% जो पेपर का सेक्शन है वो नर्सिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये क्या होता है नर्सिंग एप्टीट्यूड, पहले इसको समझेंगे, फिर किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। तो इस पूरी वीडियो, वीडियो को आप देखिएगा, अगर कहीं आपको कुछ कमी नज़र आती है या कोई और चीज़ की आवश्यकता होगी तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और फिर उसके आगे ही चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करते रहेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण वीडियो। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए यहाँ नर्सिंग एप्टीट्यूड टेस्ट से संबंधित है, तो chance are that the some point of in your life you will be care for, helped, advice, comforted by a nurse equipped with the knowledge, skill and strong desire to help others. These often, तो ये सब चीज़ें इसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस, डिमांड एंड माइट, ये सब बहुत सारी चीज़ें रिक्वायरमेंट होती हैं। आपका बिहेवियर कैसा है, चीज़ें कैसी हैं, आप कैसे डील कर रहे हैं पेशेंट्स को, इन सब चीज़ों को यहाँ पर लेके एडवाइस की जाती है। उसी के संदर्भ में यहाँ पर नर्सिंग योग्यता जो परीक्षण है, जिसको आप एप्टीट्यूड टेस्ट कह रहे हैं, कि संभावना आपके जीवन में किसी बिंदु पर एक नर्स द्वारा आपकी देखभाल, यानी किसी पेशेंट की देखभाल की जाएगी, नर्स के द्वारा की जाती है, मदद की जाती है, उसकी सलाह दी जाएगी उसे और आराम दिया जाएगा, यानी पेशेंट को कैसे उसकी केयर करना है इसके बारे में। तो ज्ञान, कौशल और दूसरों की मदद करने की तीव्र इच्छा से लैस हो, यानी जो नर्स हो उसमें ये सब चीज़ें हों। और ये अक्सर कम महत्व वाले कार्यकर्ता स्वास्थ्य सेवा की अग्रिम पंक्ति में खड़े होते हैं कि जो नर्स होती है वो सबसे आगे पंक्ति पर होती है, सबसे ज़्यादा केयर उसी के द्वारा की जाती है, जो तनावपूर्ण मांग और कठिन वातावरण के बीच लोगों को बचाने के लिए दृढ़ संकल्पित होती है। यानी जो नर्स होते हैं वो दृढ़ संकल्पित होते हैं बचाने के लिए। तो आप इनका कार्यक्षेत्र को समझिए कि क्या-क्या इन्हें चीज़ें कैसे हैंडल करनी पड़ती हैं, कितना टिपिकल, अ, चीज़ें होती हैं इनके साथ। नर्सिंग क्षेत्र सभी के लिए नहीं है। ये एप्टीट्यूड टेस्ट ये आकलन करेगा, जो एप्टीट्यूड है, एप्टीट्यूड टेस्ट की बात यहाँ की जा रही है जिस पे हम डिस्कशन करेंगे अभी पेपर पैटर्न पर। तो यहाँ आकलन करेगा कि आपके पास एक सफल और देखभाल करने वाली नर्स बनने के लिए आवश्यक, आवश्यक लक्षण और कौशल हैं। प्रत्येक प्रश्न को ध्यान से पढ़ें और चीज़ों को समझें। तो यानी यहाँ आप किस प्रकार देखभाल कर पाएंगे, उसकी क्या एक इमरजेंसी आ गई तो फिर आप क्या कर पाएंगे, एक चीज़ आप कर रहे हैं फिर उससे ज़्यादा इमरजेंसी आ गई तो उस चीज़ को कैसे हैंडल करेंगे। आपसे डॉक्टर ने कहा ये करना है, पेशेंट की डिमांड ये है, तो आप उन दोनों चीज़ों के बीच का सामंजस्य किस प्रकार, अ, जो है स्थापित करेंगे। इन्हीं चीज़ों को, इसी दायरे को प्रश्न के रूप में आपसे पूछा जाता है। तो आइए देखते हैं।
क्योंकि आप जानते हैं अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश में आ, इस बार जो फॉर्मेट है, जो उसमें पेपर का पैटर्न है, आप यहाँ पर देखेंगे तो उसमें 20% यानी करीब 40 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। क्योंकि यहाँ जानते हैं कि there will be the 200 questions, तो यहाँ 200 क्वेश्चंस हैं और आपके पास यहाँ सेक्शंस आप देख लीजिए कि कितने ज़्यादा सेक्शंस हैं। तो यहाँ पर 5 सेक्शंस में इसे बांटा गया है, तो 5 सेक्शंस में मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट करके बांट दिया गया है, यानी 40 क्वेश्चंस आपको नर्सिंग एप्टीट्यूड के भी इसमें मिलेंगे। तो इसी को लेकर ये वीडियो है। आप अभी तक देख के आए होंगे, इस वीडियो को देख रहे होंगे तो आपको काफ़ी हद तक चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि किस टाइप की चीज़ें, किससे रिलेटेड, इसमें कोई आपकी अवेयरनेस उस तरीके की चीज़ों को चेक नहीं करना होता है। अब यहाँ पर हम एक क्वेश्चंस लेकर आपके लिए आए हैं। तो देखिए, the doctor has prescribed 7855 units of heparin, you have available 10,000 units per M L, how many M Ls will you give the patients. आप कितने एम एल आप जो हैं उसे पेशेंट्स को देंगे जब आपके पास 7,855 जो है यूनिट्स है और यानी देना है और उसे आपको देना है, उसे जो आपके पास अवेलेबल है वो 10,000 है। तो इसकी जो इसका आंसर होगा, आंसर हम आपको, आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि इतना हम टाइम ले रहे हैं कि आप कमेंट बॉक्स में लिख सकें, जिससे आप चेक कर सकें अपने आप को कि आपको पता है कि नहीं पता है। तो यहाँ जो इसका ऑप्शन है वो पहला ऑप्शन ही इसका सही है, पॉइंट सेवन नाइन एम एल। और ये कैसे सही है इसके बारे में बात कर लीजिए। जितने यहाँ पर प्रिस्क्राइब्ड होता है यानी सेवन एट फाइव फाइव है, तो इसको आपको क्या कर देना है, 10,000 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना है। जैसे आप इसे डिवाइड करेंगे तो आप देखेंगे तो इसका आंसर जो आपको मिलेगा पॉइंट सेवन एट फाइव फाइव मिलेगा। जब आप इसे राउंड फिगर में अप्रॉक्सीमेटली करेंगे तो पॉइंट सेवन नाइन आपको इसका आंसर मिल जाएगा। तो इस प्रकार ये पहला ऑप्शन इसका सही हो जाता है। तो एक तरीके का तो ये क्वेश्चन आपका हो गया। दूसरे क्वेश्चन की हम बात यहाँ कर लेते हैं। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन जो आपको है ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल टाइप के भी पूछे जा सकते हैं। The patient with the fractures rib, यानी उसके फ्रैक्चर्स रिब हो कंप्लेन किया सडनली और उसके रेट्स अब सब चीज़ें उन्होंने चेक की और आ यहाँ पर आप देख पाएंगे accessory muscles and nurse puts him on the face mask, oxygen दिया उसे, बाकी चीज़ें की। अब उसके बाद नर्स का अगला एक्शन क्या होगा, तो अगला एक्शन के लिए यहाँ पर बताया गया कि place the patient supine with the one pillow, ये एक्शन करना होगा उसके बाद का। फिर call the doctors, report your finding and request that the sees patient urgently, कि अर्जेंटली डॉक्टर्स आए उसे देखें, इस तरीके का आपको करना होगा। Look up the patient chart.
for the pulmonary functions test results, उसके रिजल्ट्स ऑफ चार्ट्स को देखेगी, क्या करेगी उसको। फिर ऑर्डर अ चेस्ट एक्सरे, तो क्या चेस्ट एक्सरे के लिए ऑर्डर कर देगी। तो इसका जो ऑप्शंस आप सभी लोग जानते हैं, आप कमेंट बॉक्स में भी इसे लिख सकते हैं कि ये किस तरीके का, कौन सा क्वेश्चन यहाँ पर इसका जो है आंसर आपका होगा। तो इसका आंसर जो आपको मिलेगा, जो इसका आंसर आपको मिल जाएगा वो आप सभी लोग जानते हैं। तो इसका ऑप्शन जो हमारा है वो ऑप्शन सही होगा हमारा बी पार्ट इसका सही होगा कि call the doctor and report your finding and request that, uh, he see patient urgently. तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे वहाँ पर। एक अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख लेते हैं। The nurse has just open the string dressing pack and to do a routine dressing and is called away for the emergency. जैसे उसने ओपन किया, उसकी इमरजेंसी कॉल आ गई, तो चीज़ें अब उसको क्या करना होगा। और उसके बाद twenty minutes later second nurse is asked by the manager to complete the procedures, what is correct step. अब उसे क्या करना चाहिए, यानी जो बीस मिनट बीतने के बाद अब मैनेजर ने जो चीज़ें की है उसको इमरजेंसी में जाना पड़ा, तो उसके बाद की चीज़ें क्या होगी। इसमें से जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए, तो उसमें आप देख सकते हैं doctor call the doctor and discuss the procedures, यानी क्या नर्स को चाहिए कि कॉल डॉक्टर को कॉल करे और बाकी चीज़ों को डिस्कस करे, पहला ऑप्शन। दूसरा, go to the treatment room and collect the new pack, क्या उसे नया पैक कलेक्ट करना चाहिए जो ओपन करके चली गई थी उसे यूज़ करना चाहिए या नया पैक उसे यूज़ करना चाहिए। Discuss the procedure with the manager, क्या मैनेजर से डिस्कस करना चाहिए। Routine the procedures using the pack at the bed sides. तो ये इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही आपको लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करिए जिससे उनके भी कन्फ्यूजन्स दूर हो सकें। तो यहाँ पर आप पाएंगे कि जो इसका पोर्शन है, यानी जो इसका ऑप्शन जो है, इसका सही ऑप्शन जो आप पाएंगे तो वो ये होगा कि go to the treatment room and collect a new pack, क्योंकि उसमें जो ओपन था और बाकी चीज़ें थी उसमें इन्फेक्शंस होने के चांसेस और बाकी चीज़ें बढ़ जाती हैं। तो उम्मीद करते हैं ये आपका वीडियो आपको काफ़ी रिलैक्स कर रहा होगा। आप काफ़ी ज़्यादा जो डाउट्स आपके दिमाग में कमेंट कर रहे थे कि क्या आता है क्या नहीं आता, तो आप इस पैटर्न पर क्वेश्चंस को देख सकते हैं, समझ सकते हैं चीज़ों को। अगर ज़रूरत होगी तो आपको अगर महसूस हो रही है तो और क्वेश्चंस पेपर क्वेश्चंस को हम लाएंगे और आपको डिस्कस करेंगे इस एग्ज़ाम से पहले। तो उम्मीद करते हैं आपको काफ़ी हद तक राहत मिल रही होगी। तो मिलते हैं अगली अपडेट तक, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।